Hello friends, very good afternoon. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है, ये हमारी बिजनेस एनवायरनमेंट की सीरीज़ चल रही है, जिसमें आज हम अपना नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे, structure of balance of payment, कि जो हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट है उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। लेकिन टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी कि अगर आपको इस सब्जेक्ट या किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स परचेस करने हो तो आप मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। तो आइए हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं कि बैलेंस ऑफ पेमेंट का स्ट्रक्चर क्या होता है। तो balance of payment has two sides, ठीक है। बैलेंस ऑफ पेमेंट के हमेशा दो साइड्स होते हैं। फर्स्ट साइड होता है हमारा credit side. All inflows and sources of foreign exchange are recorded on the credit side, ठीक है। जितने भी पैसे आ रहे होते हैं या जितने भी फॉरेन एक्सचेंज, ठीक है, जितने भी फॉरेन एक्सचेंज के सोर्सेज होते हैं आने के, ठीक है, इनफ्लो आने के, उनको हम क्या करते हैं, क्रेडिट साइड रिकॉर्ड करते हैं। क्यों? क्योंकि वो हमारी इनकम होती है एक तरीके से। और डेबिट साइड होता है दूसरा, ऑल आउटफ्लोज और uses of foreign exchange are recorded on the debit side, ठीक है। जितने भी आप पैसे दे रहे हो, ठीक है, फॉरेन एक्सचेंज में से आप जितने भी पैसे को यूज़ कर रहे हो, फॉर जितना भी आप फॉरेन एक्सचेंज यूज़ कर रहे हो या जितने भी पैसे आप बाहर भेज रहे हो, उन सबको आप डेबिट साइड लिखते हो। क्यों? क्योंकि वो एक तरीके से लॉस होता है कंपनी का। तो ये टॉपिक हमारा यहीं तक था। आई होप आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। अगर फिर भी आपको कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you very much for watching my video and do like, subscribe and share my channel. आपको इस सब्जेक्ट या किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स परचेस करने हो तो आप मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। Thank you.